जाहिन दोस्तों स्वागत है आप सबके अपने यूटूब क्यानल रेंकरेश्टडी सेंटर में तो दोस्तों मैं हूँ प्रधीब और पने यूट पर्धा दिकट नहीं होने वाला इस वीडियो के देखने एक तो चलिए सबसे पहले डालेते है कि दγवाकई नहीं आये मोवठी तो देखियों की देखने है आपको समाझ में नहीं आएगा जैसे कि बाठ पहले आपको पॉर्ब के बता देते हैं तो आपको समझ में आए या तो आपको समझाएंगे और बताएंगे तो आपको मुझाएगैं यह बहुपध किया है धेकिये बहुपध किया है यह या वैसा भियन्जक जिसका घात हमेशा धनात्मक पुर्नांग या पूर्ण संखिया के रुप में होता है उसी को हम बोपद कहते हैं ठीक है नहीं पुझाया उसे कोई दिकत नहीं देखिए वैसा भियन्जक तो भियन्जक किया है ठीक है अब आपके यह मन में उठेगा कि भियन और बयाद बवाण्जक्त क्या भा तो बुझाइगा, आपको बुझाएगा सबसे पहले आप लिखे बियंजक किया है, यानि आप परभासा लिख लिजे तो आपको सम्झाते हैं कि यह बियंजक किया है, ठीक है, सबसे पहले आप कॉपणी के लिखे बियंजक किसे कहते हैं, यानि वैसा संखिया बियंजक में लिखे, वैसा संखिया जो चार और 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 चार संख्याओं को मिलने से जो सब्द बनता है उसी को हम बियंजग कहते हैं नहीं पुझायत देखिए फिर से एक बार यानि ओऊसे संख्याए जो 4 और 24 से मिलने से बनता है उसी को हम बियंजग कहते है यानि आपको समाझ में नहीं है के भाई 2x plus यहाँ पर 3 हम लिखते हैं ठीक है अब इसमें आपको बताना है कि 4 कौन है और 4 कौन है ठीक है तो देखिए 4 कौन है देखिए यह जो होता है ना अंक वाला जो होता है यह और 4 होता है और 4 होता है यह जो A B C D देखिए A B यहाँ पर देखिए यानि A B C X Y यह सब जो होता है वह 4 होता है और Quill t दो ती यानि गिंती के संख्या जो रहता है ना वह अचार रहता है क्या होता है वह अचार रहता है यानि देखिए चार और अचार देखिए यह क्या है यह अचार है ना यह चार और अचार संख्याओं के मिलने से जो सब्द बनता है ना यह जो सब्द बनता है ना इसी को हम को में करेंगी तोसम बनता चाहता है उसी को को जरूरी है कोई भी की पूछ सकता है कि वियांजघ की से कहते है बताए यह घात किया है यानि घात किया लिखिए यानि कॉपी निकाला है ठीक है अब लिखिए घात हेडिंग दीजिए अब लिखिए घात किसे करते है यानि किसी भी संख्याओं में जो सबसे ज़्यादा पावर होता है यानि किसी भी संख्याओं में जो सबसे ज़्यादा पावर जैसे कि यहाँ इसी को भावर बोलते हैं इसी को हम पावर बोलते हैं यानि ये किसी भी संख्याओं में जो सबसे ज़्यादा जो पावर होता है उसी को हम घात कहते हैं तो इसमें कोई पुछा जाए पूछेगा कि इसमें ये जो संख्या है ये जो बेंजक है इसमें आप बताएए कि इसमें घात कितरा है यानि घात आपको पूछा जाएगा कि स सबसे ज्यादा घात कोई है तो पांच है तो इसमें कितना घात है तो एक उपर भी आपको भुझा गया द儇तन। धनात्मक पूर्ण संख्या एक ही है चिक है और पूर्ण संख्या कीसे कहते है यानि पूर्ण संख्या कीसे कहते है देखिए पूर्ण संख्या कीसे कहते है यानि गिंती को संख्या जैसे कि गिंती के संख्या एक हुआ दो हुआ तीड हुआ चाल हुआ पाच हुआ यह सब गि यहाँ पे उधारन दिया गया है यहाँ पहचानियर के बहुपद इसमे है इसमें कोन बहुपद है कोन नहीं है देखिये इसी से अभी यह जो पूर्ण संख्या है ना इसी से हम लोग पहचानेंगे कि इसमें कौन यह बहुपद इसमें हाए की नहीं आए नि कोई जैसे कि आपके जैसे कि आप चेप्टर बनाएगा तो उसमें आएगा यानि वह टॉपी कराएगा कि निमलिखित में से आप बहुप वह प्थी हैं अगरही से उफियासे जैसे कि यह यहां पर देख़ए तीरी एकस्के प्वावर प्राँ प्राच क्ल्र आक यह से पाहटर आप पुर्ण सांख्या में सबसें पहरंट करनां कि इसमें आप या जो पावर-दृर्प पुर्ना है कि पूर्न संख्या हाए कि नहीं तो इसमें दखिए 1 2 3 4 5 इसमें देखिए 5 आ जा रहा है कि नहीं यहां पर यह पर दो आगिया तो यह क्या है यहां पर बीत दो आगिया और नीचे यहां पर देखिए यहां पर x है ना तो जब इसे देखिए यहां पर 2x square plus यहां पर 3 है ठीक है उपर 3 है और नीचे x है तो जैसे कि देखिए x जब उपर जाएगा ना यह क्या यह पूर्ण संख्या है यह पूर्ण संख्या नहीं नहीं पर जेखिए ऊपर 4 being आम माइनस जैसे की एक सई ऊपर जान जागा तो इदा यहीं माइनस की हमखे यह तो है toughest जात के है यह कि अ सुपा हो और जो यह सब माइनस की है वह ब tip नहीं यहां पे देखिए यह बहुपद हाई कि नहीं बताए देखिए जैसे कि देखिए इसके पावर कुछ नहीं चुपा हो तो इसके उपर में यानि यहां पे कुछ नहीं तो इसके पावर में एक चुपा हुआ है ना एक जब चुपा हुआ है तो यह पूर्ण संख्या एक से स् यानि पूर्ण संख्या रहेगा वह बहुपद होगा यानि पूरा पूरी पूर्ण संख्या होना चाहिए वह बहुपद होगा अब पूर्ण संख्या नहीं रहेगा यानि माइनस में जो भी रहेगा उपर घात में देखना है यहां पर इसलिए पर भासा लिखें यहां को दि जीरो से इस्टार्ट होता है अगर ये सब gjात जुपर लागा रहेगा और मैंस में नहीं रहेगा वह बहुपद हो गा नहीं तो वह नहीं होगा सब बिल्कुल आपको यह बुझा गया होगा चलिए इतना तो आपको खिलियार होगा होगा ठीक है यानि रैखिक या एक अईखिक या एक ऐक तरी घाट तरीं तरा में या भील कुल्टेटिशल्य स्ष्छ भारी स्वावन है यानि त्रीं तरीं यहां पेर्फुझारत त्सारा जगा तू चारा जगा तो चारा से उनुँआ अब द्यक्तिर आतर। घीटी करेंगा है यह को अपजेक्टिव कोचन से यहां से पिण हम दिव्घ्यगात को सनिय के संख़य कितना होुग हो गहां yeah अब हम दिव्घ्यात बहुततेैं यहांपको क्रा हुठ यह अब दिमाग में रखे यहां से बनता है कि राखिक बहुत ब्यापक रूप या स्तामानी रूप दूनों में से कोई भी एक देख सकता है अला कि देखिए यह ब्यापक रूप ही पर चली था यह उतना पर चली तो नहीं है ठीक है यह पुराना रूप हो गया यह नाया भरजन का है ठीक है कि रैखिक ब्यापक रूप कितना होता है ठीक तो यहाँ पर से दूग बरहना है यहाँ पर आपके लिख देना है, लिख दिये और लिखने के बाद किये। यानि एक क्यायकिक या रखिक का ब्याफ करी कितना होता है तेकिए तो एक पर और बहुत दुग होजएगा तो अ और बी होजएगा तो इचाहिँक होगा ब्यापक रूप यहां पर लिखने के बाद बीच में अपने से पलफ दे दिजिए यहां देखें यहां पूछा जाता है कि दिगहात ब्यापक रूप कितना होता तो आप रटियेगा यहां पर दूग मने कहा है कि यहां पर से एक सिकन कोम चुछा है तो यहां पर योग है तो यहांप दूग होचाएगा यहां पे A X square plus B X plus Y ठीक है बिल्खुल आपको पुझाया होगा आप चलिए यहां पे त्री घात बहुपद का व्यापकुरूप कितना होता है त्री पूछाए रहा त्री घात तो चार्गू अंक लिखना है कितना लिखना है चारगो उंक लिखना है, यहाँ पे A लिखना है, यहाँ पे B लिखना है, यहाँ पे C लिखना है, यहाँ पे आप ऐसे D लिख दीजें, ठीक है, यहाँ पे D लिखने के बाद देखे, सब के बीच में पलस पलस चीन दे दीजें, यहाँ पे पलस, यहाँ पर भी पलस, यहाँ आप पर sini खर दीजे इन अगर यह भार पूछा जाएगा के चोग भाउपद का त्करो ब्यापकृू रुप देगा आप लिखे तो आप नहीं लिखने पहरा लिखना है इस ताहँ ब्याफकृ कोई भी यानी कितना भी रखने का लई है अपने का लही विद्विफ करूअ एक लिफ्ट किणोर आपि elkिल्कुल परमिन के लिए यह Hackad ब्हुल पाइएगा इस तरह शीस तरह आपको बताहि नहीं तो आप याद करते है दिवहात भापत का यह व्यापक रूप होता है AX square plus BX plus C यह होता है यह होता है तिक है आपको याद नहीं करना है यह आपको trick बताये यह concept बताई इसी concept से आपको व्यापक रूप याद करना है एक यह दो बार अपने से पर revision किजिएगा ना आपनाफी में लिख ली कड़ा तो आपको बिलकुल यह दिमांग में इसारा चीज आपको फीट हो जाएगा ठीक है अब चलिए यह सवाल उठता है कि दिवहात बहपत इतना होता है जो यहाँ पर आपको बताए दिया है ठीक है एकस स्क्वार प्लस बी एकस प्लस यहां पर वही मान दिया गया ठीक है का सुन्यक आलफा और बीटा हो तो ठीक है यहाँ पर इसे हम रफ करते हैं ठीक है आलफा प्लस बीटा हो तो देखिए यानि आलफा इन और बीटा यानि इसे हम लोग आलफा बोलेंगे इसे हम लोग बीटा बोलेंगे ठीक है यानि आलफा और बीटा हो तो आलफा पलस कितना देखिए यहाँ पे यह जैसे लिख रहा है इसे आलफा परहेंगे यहाँ पे बीजैसे लिख रहा है यहाँ पे इसे बीटा बोलेंगे ठीक है आलफा प्लस बीटा बराबर कितना होगा नगिए है इसके लिएओ इसके असे अन्य सक्राओं करना हम देः वात के लिए था यहां पे भर दिखते थे इक डू यहां पर यहां पर निखने को लिखते थे ना तो यहां पर यहां पर एक यहां पर दे आई से खाट जाएगार यहांस Спटव दझ पय लिखे लिखने अब इताई ठीक है नीचे ला दीजे एको बैसे यहां से हटा दीजे ठीक है यहां से हट जाएगा यहां पे इसको हटाएगा तो यह नीचे चल आएगा तो अदेखे यहां पे खाली माइनस का चीन लगा दीजे क्या पहले यहां पे माइनस का चीन लगा दीजे यह सूत्र तयार हो गया आलफा प्लस बीटा बड़ाबर माइनस बी बाई ए कितना होगा माइनस बी बाई ए यानि बी बाई ए होजेगा कि वहला आपको माइनस अपने से लगा देना किया करना है अपने से लगा देना है ठीक है आलफा इंटु बीटा बड़ाबर सी बाटा ए किया होगा सी बाटा ए ठीक है alpha into beta बड़ाबर किया होगा c बाटा a होगा, बिल्कुल आपको यह सूत्र बुझा गया होगा, यह सूत्र बहुत यूज करेगा तीक है, जब आप बहुत बहुत ज्यादा यूज होने वाला है कि alpha प्लस beta बड़ाबर कितना होता है, तो alpha plus beta बड़ाबर minus b by a होगा into beta बड़ाब अगर यह तील गोई आलफा प्लस बीटा और गामा देखे इसे हम लोग क्या परहेंगे यहाँ परहेंगे यहाँ परहेंगे इसे हम लोग गामा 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 परहे अगर ये सो कहाथ सुत्र क्या होता है, जैवल सिंदल को अगो इसे दो होता फार के साच सु सुत्र क्या होता है, तो यहां गोम लिखते थे और इहां पर दूंख्यो निखेंगे क्या लिखेंगे, चार गो लिखेंगे, लिखने के बाद दिखें जो A है ना A को हटाएंगे, तो नीचे लेकर चल जाएंगे, तो यहां पे A यहां पर आगे it, यहां पला गया it and then the तरीखा तीनगो हाए तो तीनगो परस चाहँार गो ता आ ब, c, d लीखिली जैगा a को हे थाली जैगा, a को बहिए थाली जैगा, और अल पहिले और लांस्ट में Dur त यह थाली ख़ाए दिजैगा यह सूतर तयार हो जेगा फिर यहाँ पे बीटा और गामा बीटा और गामा यहाँ पे बीटा और गामा हो गया फिर यहाँ पे गामा और आलफा में बुना किया गया गामा और आलफा गामा और आलफा बराबर कितना होता तो यहाँ पे देखिए इसका सुत्रे ती नमर है तो यहाँ पे C बाटा A होग इतना सुत्र ये जो सुत्र है ना बहुत बहुत यूज होने वाला ये बहुपत में यही जो चार बो सुत्र है ना ये तीन गो हो गया ये तूग हो गया ये ही सुत्र पर ये बहुपत ठीक हो गया ठीक है बस ये सुत्र आपको बिल्कुल किलियर हो गया हो अब चलिए ये डिव घाट बहुपद का ब्यापक रूप यहाँ पुचा जा रहा है, यह सूट्र में यहाँ यहसरी हो जाएगा, अब शूट्र कैसे है? भरस्ट बहुपद का यहाँ सचे यह सोट्र, कैसे unit होटा यही न था इसी के साहरा से अब दिवहात बहुपद का सुत्र भी यहाँ पर इकालेगा, कैसे इकालेगा देखिए, यहाँ पर जो X स्क्वाइर है उसी तरह यहाँ पर ऐसे रहने दीजिए, ठीक है, देने के बाद देखिए, यहाँ पर X है, यहाँ पर X है, तो यहाँ पर भी X, इसी त तो इसका आलफा प्लस बीटा यहां पे आलफा प्लस बीटा का सुत्र क्या होता था आलफा प्लस बीटा का सुत्र यहां पे दिया गया है तो यहीं से बी कमान निकलना है क्यों एक को हटा देना है तो यह बी कमान हो जेगा क्या होगा यह बी कमान हो जेगा आलफा प्लस कमान इतना बज़ेगा माइनस आलफा प्लस बीटा ठीक है तो यहाँ पर रख लिजे ठीक है एकस स्क्वाइए ठीक है क्या है एकस स्क्वाइड और यहाँ पर माइनस है क्या है यहाँ पर यहाँ पर माइनस रखें क्या रखें यहाँ पर बी के स्थान पर माइनस रखें माइ भाद porte ही इत तो सुन्य को का योग ठीक है तो यहीं से अभीгляд करेंगे चंसे यहीं का मूर्द एको हटा देगे तो c का मन्द क्या हो जगा Ił archaта YOU I want your cookie logo जगां यहाँ सी कि क्या स्थान पे आलफा इंटूबीटा अपरक लिजे यहीं क्या होता है by गृता यहीं का सूत्र हो जाता है इस क्वैरल टॉम्झ ऑल्फा परोस बीटा इन टुव एक्स प्लस आलफाइंटू बीटा यहीं दुगार्थ बहुपद का सूत्र हो जाता है ठीक है थोड़ा यहां पर गिजर मीजर हो गया उससे कोई दिकत ना है समझ में आया ना जीस तरह समझाए है उस तरह आप कॉंप में लिखिए इतना से देखिए अब यहां से सवाल पू सुनियोपद यहां पर पूछा जाएगा ठीक हाथ बहुपद का योग या इतना है तो इसका योग कितना होग देख़ा योग परह प्रपलस यानी आप बीटा बराबर कितना होता है मैस बीबाइनय होता ज्गर nggak V과茉ह प rif Channel prest कितना होता तो B कमान कीतना हुआ 5 हुआ तो यहां पे ऐसे 5 लिखेगा और B बटा A होता है तो A कमान कीतना है 3 है, 3 होता है लेकिन माइनस में 7 है तो यह माइनस हो जदा है दिवहात बावापद का ये इतना दिया है तो योग पूछा है तो ये योग हो जागा ठीक है इस तरह जब आप चेप्टर बनाएगा तो चेप्टर में आपको मिलेगा ये दिवहात दिया है तो अभी ये सूतर लगाएंगे अगर यहाँ पे त्रिगहात दिया रहेगा तो त्रिगहात का ये कौन है सूतर यहाँ पे त्रिगहात के लिए क्या सूतर होता है माइन से बी-बाई ये होता है ये सुट्र हम लगाएंगे कि pelos सुट्र एक ही ही हम इसे कोईिकत नहीं डिगत लगाएंगे अगर ये गुणा में पुछा जएगा तो ये लगाएंगे ठीक है अनरी तो लीत देर दिया जता है इतना सवाल बनाएगा तो उसमें दो त्रह का सवाल मिलेगा। एक तो पुछा जयाँ से लिए और सवाल निमलीखीत में से रहाओ को पुछाल सवाल निमलीखित से पाहएगा। सवाल ममसीर हुआ जैब मैसीर 750 फ्रह बनाएगा। उसके लिए देखिए बहुपत का एक चेप्टर है ठीक है यानि NCRT बूक या कोई भी बूक होगा इस वीडियो कमेंट में हमें जरूर बताएगा उसका जब सलूसन कराएंगे ना या अबजेक्टिव कोचन को ट्रिक से जब आपको बनवाएंगे ना उस घरी आपको यह अब बता देगे तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो महाला की देखिए जो भी आम यह पी आपको प्रहाएंगे दुनिया का कोई भी बूक से बनाएगा आपसे सवाल बनेगा यह नहीं के नहीं बनेगा बिल्कुल आपसे बनेगा एक भी सवाल आपसे नहीं जरूर से जरूर आप सब्सक्राइब कर लिजेगा ठीक है तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे आगले वीडियो में